अब्रॉड से MBBS करवाई जा रही है 15 लाख में जी हाँ 15 लाख में अब्रॉड में MBBS करवाई जा रही है ऐसी बहुत सारी वीडियो आपको मिलेंगी बहुत सारे कंसल्टेंट्स बच्चों को बता रहे हैं कि बस 15 लाख में आपकी MBBS कंप्लीट हो जाएगी क्या ये सच में रियालिटी है आप बच्चों को ये वीडियो जरूर देखनी है आगे तक ताकि आपको पूरी डिटेल में पता हो कि जब आप अबरॉड जाते हैं आपको कौन-कौन सी कॉस्ट इंक्लूड करनी है आपको पूरी ये कॉस्ट डिटेल में नोट डाउन करनी है ताकि आपको रियल बजट पता चल जाए इस वीडियो की आखरी तक आप ये डिसाइड कर लेंगे कि MBBS अबरॉड से करना 15 लाख में मित है या फिर एक रियालिटी है बिफोर वी गो हैड आप मुझे बताईए कि आपका कित्ता बजट है ताकि हम आपको वो यूनिवर्सिटी स्जेस्ट कर सके विद दा एक्ट्यल बजट और ये गूगल फॉर्म भरिये ताकि हम आपको परस्नलाइज कांसलिंग दे सके और रियालिटी में रियल बजट बता सके इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ऐसे 10 कौन से हेडर्स है जो आपको अपनी कॉस्ट में इंक्लूट करना चाहिए ताकि आपको पता चल सके कि रियल बजट कौन सा है इसके साथ साथ लास्ट में मैं आपको कुछ उनिवर्सिटी बताऊंगी जो अंडर 22 लाक्स, अंडर 25 लाक्स, अंडर 30 लाक्स और अंडर 35 लाक्स है ताकि जब आप एक उनिवर्सिटी चूज करें टॉप उनिवर्सिटी चूज कर पाएं with their real budget सबसे पहले बात करते हैं 10 ऐसी कॉस्ट जो आपको आड करनी होगी to know the real budget for MBBS abroad, that too from Russia सबसे पहली major कॉस्ट जो आती है, वो है tuition fee tuition fee आपको 6 साल के लिए लगती है अगर किसी उनिवर्सिटी की tuition fees धाई लाक्स है वो 6 साल के लिए अगर आप पे करेंगे तो आपकी जो tuition fee लगेगी वो लगेगी 15 लाद फिर जो second cost आती है वो है hostel fees hostels यहाँ पे आपको government hostels मिलते हैं तो आपको 13,000 से शुरू होकर 48,000 तक hostels मिल सकते हैं फिर यहाँ पे आएगा आपका visa visa में दो टाइप के visa होते हैं सबसे पहले initial visa cost जो आपकी लगती है number four में आपका लगता है visa extension cost जो कि हर साल आपको extend करना पड़ता है क्योंकि visa जो आपका one time लगता है वो three months के लिए होता है उसके बाद हर साल आपको visa extend करवाना होता है number five medical insurance किसी भी country में आप जाए medical insurance महाँ पे लेना mandatory है medical check-up होता है जिसका expense आपको bear करना है number seven biometric expense ये expense new introduced हुआ है जब से covid हुआ है इसका expense भी आपको bear करना है जबकि अगर मैं इन सब की cost की बात करूँ तो बहुत ज़्यादा cost नहीं है इन सब को मिला के आपका approximately 15,000 के आसपास cost आता है number eight आता है food expense food के आपके पास two options रहती है या आप mess ले सकते है या फिर आप खुद भी cook कर सकते है अगर आप mess option लेते हैं तो आपके पास approximately जो cost आती है वो आती है hundred dollars per month और अगर आप खुद से cook करते हैं तो आपकी जो cost लगती है वो 3000 to 5000 लगती है तो ये भी cost आपको include करनी है to know the real budget फिर number nine पे आता है traveling cost आप इंडिया से रशिया जाए रशिया से इंडिया वापिस आए आपके उपर depend करता है आप कितने बार आते हैं कितने बार जाते हैं लेकिन ये cost आपके budget में include कोगी number 10 जो cost है वो है आपके personal expenses personal expenses आप इंडिया में रहते हैं तो भी आप spend करते हैं तो अगर आप रशिया या कहीं पे भी रहें आपको एक personal shopping, stationery ये सब चीजों का expense भी include करना होगा so MBBS abroad का real budget जानने के लिए आपको ये 10 cost ज़रूर से include करनी है तब ही आप जान पाएंगे कि आपका real budget कितना आया है अब इस वीडियो में मैं आपको briefly top universities बताऊंगी जो की under 22 lakhs, under 25 lakhs, 30 lakhs और 35 lakhs में हैं ताकि wisely आप अपनी university चूज कर सके so under 20 to 22 lakhs अगर मैं बात करूँ, there are 3 top universities, number 1 is Pitro Zawak State Medical University, number 2 is Tavej State Medical University, number 3 is Yaro Salavia State Medical University top 3 universities under 25 lakhs, number 1 Bashki State Medical University, number 2 Emmanuel Khan Federal Medical University, number 3 Samara State Medical University then 2 universities under 30 lakhs, जो की top universities है, St. Petersburg Medical University, उसको North Western Medical University भी बोला जाता है and number 2 is Kazan State Medical University then last जिसका budget थोड़ा सा हाई है, बट वो top universities है, वो है number 1 Kazan Federal University, then Far Eastern Federal University and number 3 is Northern State Medical University, इस वीडियो को जानने के बाद आपको पता चल गया होगा कि क्या cost आपको include करनी है और कौन-कौन सी top universities है, जो आप चूज कर सकते है, with the right budget we wish you all the best, अपनी universities बोहत wisely decide करना, अगर आप इन में से किसी भी university में admission लेना चाहते हैं आप हमारी team को contact कर सकते हैं, हम आपको with transparency, with no hidden cost आपको सारगी सारी cost बता कर एक अच्छी university में admission दिला सकते हैं because we are the authorized partners of all the universities in Russia, thank you so much, stay tuned with us for more such authentic information